नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, चीन और सोवियत यूनियन, अगर आप दोनों देशों को बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो आप पाएँगे कि दोनों देशों में बहुत सारी समानताएँ आपको मिलेंगी। लेकिन एक चीज ऐसी है जो दोनों देशों में बहुत ही ज्यादा मिलती जुलती है, और सबसे खास बात यह है कि यही चीज सोवियत यूनियन के पतन का कारण बनी थी। तो क्या है ये? ये है जमीन की भूख। आप देखेंगे कि सोवियत यूनियन बना कैसे था। रूस ने अपने जितने भी पड़ोसी देश थे सभी पर कब्जा कर लिया था वर्ल्ड वार के बाद, और इसी को मिलाकर बना लिया गया था सोवियत यूनियन। लेकिन इसके बाद भी सोवियत की भूख मिटी नहीं थी। उन्होंने जो लैटिन अमेरिकी देश हैं, दक्षिण अमेरिकी देश हैं, वहां पर घुसपैठ करनी शुरू कर दी। क्यूबा है, क्यूबा को तो आइकनिक एग्जाम्पल माना जाता है। इसके अलावा बहुत सारे अफ्रीकी देश हैं, यूरोपियन देश हैं, एशियन देश हैं, और अंत में यही इनके पतन का कारण भी बनी थी, क्योंकि अफगानिस्तान में इन्होंने अपने सारे संसाधन लगा दिए थे अफगानिस्तान को कब्जाने के लिए। लेकिन इतना ज़्यादा खर्चीला यह युद्ध था, इतना ज़्यादा पैसा सोवियत यूनियन ने बहाया कि अंत में उसका ब्रोकडाउन ही हो गया था। सेम यही चीज़ है चीन के साथ भी। चीन को भी ज़मीन की बहुत भूख है। चाहे आप देख लीजिए पाकिस्तान में देख लीजिए, श्रीलंका में देख लीजिए, बहुत सारे अफ्रीकी देशों में देख लीजिए, आपको जगह जगह चीनियों के कब्जे की कहानी मिलेगी। लेकिन अब इनका भी अफगानिस्तान पॉइंट आ चुका है। इनका अफगानिस्तान पॉइंट है दक्षिण चीन सागर। और भारत ने भी बिल्कुल अमेरिका की जो रणनीति थी सोवियत यूनियन को कोलैप्स करने की, उसी रणनीति पर काम करना शुरू कर दिया है। हालांकि भारत को उम्मीद नहीं थी कि ये रणनीति इतनी जल्दी कामयाब हो जाएगी, लेकिन भारत की इस रणनीति ने बहुत ही तगड़ा काम करके हाल ही में दिखाया है। पहले रणनीति सुन लीजिए। दरअसल सोवियत यूनियन के खिलाफ अमेरिका ने बहुत ही खास रणनीति अपनाई थी। रणनीति यह थी कि जितने भी जो सोवियत यूनियन के पड़ोसी देश हैं उन्हें अपनी तरफ मिला लो, उन्हें जमकर हथियार दो, फाइनेंशियली मजबूत कर दो और फिर सोवियत के खिलाफ उन्हें ही लड़ने दो। भारत भी इसी रणनीति पर काम करना शुरू कर चुका था अब से चार पांच साल पहले। लेकिन भारत को इतनी जल्दी एक कामयाब हो जाएगी ऐसी उम्मीद नहीं थी। वो कैसे कामयाब हुई? दरअसल भारत ने अभी कुछ पंद्रह बीस दिन पहले फिलीपींस के साथ ब्रह्मोस मिसाइलों की डील साइन करी थी और डील का साइन होना था ठीक दस दिन बाद चीन ने अपनी लगभग 220 शिप्स जो फिलीपींस को धमकाने के लिए भेज दी। और इसमें आपको चीन का डर भी साफ दिख रहा है और इसे ही देख रहे हैं चीन के पड़ोसी देश जो चीन से परेशान रहते हैं। दरअसल वो देश भी अब ब्रह्मोस का इफेक्ट देख रहे हैं और अब सोच रहे हैं कि हमें ब्रह्मोस को बहुत ही सीरियसली कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि चीन वाकई में ही इससे बहुत ज़्यादा डर रहा है। तभी तो उसने एक छोटे से देश को, जिसकी एक ढंग की नौसेना भी नहीं है, उसे धमकाने के लिए 220 शिप्स भेज दी। सोचिए जब ये ब्रह्मोस फिलीपींस पहुंच जाएंगी चीन का तब क्या हाल होगा। और ब्रह्मोस तो भारत का पहला मोहरा है। अभी तो भारत ने तय ये किया है कि बहुत सारी मिसाइलें और हैं, पिनाका है, इसके अलावा तेजस है, ये भी हम चीन के पड़ोसियों को देंगे, खासकर कि वियतनाम और इंडोनेशिया जैसे पड़ोसियों को, इसके अलावा फिलीपींस को भी, ताकि इन्हें मजबूत बनाया जा सके और चीन के खिलाफ इनका बेहतर इस्तेमाल भारत कर सके। लेकिन इस रणनीति में एक चीज भारत को करनी होगी, वो है धैर्य बनाए रखना। अमेरिका ने करीबन 40 साल धैर्य बनाए रखा, तब जाकर 1990 में सोवियत यूनियन का विघटन हुआ था, तब अमेरिका की रणनीति कामयाब हुई थी। भारत की रणनीति कामयाब होगी और और जल्दी होगी, आप देखिएगा। लेकिन ये गेम भारत को कम से कम 10 से 15 साल तक खेलना होगा। चीन का पतन तभी संभव है। तो भारत की इस रणनीति पर आपका क्या व्यू पॉइंट है, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you for watching video.